आर्टी किचिन में आप सभी का स्वागत है और आज मैं बनाने जा रही हूँ बिना धनिये की हरी चटनी जी हाँ अगर धनिया खतम हो जाए तब भी आप एक हरी चटनी तैयार कर सकें आप घर पर वो रेसेपी आज मैं लेकर आई हूँ आपके सामने तो चलिए शुरू करते हैं यहां मैंने एक वीडियम साइस का टमाटर लिया है जिसको मैं कट कर रही हूँ कट करने का यह फायदा है कि अगर कभी सबजी अंदर से खराब हो जाती है तो वह आसानी से दिख जाए और उसे आप निकाल दे और यहां मैंने लिए है एक बड़ी शिमला मिर्च जिसको भी मैं कट कर लूँगी और यह जो वाइट पोर्शन होता है शिमला मिर्च का यह भी हम निकाल देंगे इसे इसको निकाल कर फैक देना है इसके शिमला मिर्च के बीज भी नहीं डालने है इसमें इसको भी छोटे-छोटे पीसेज मैं कट कर लूँगी मैं क्योंकि शिम्लामर्च के जो वाइट पॉर्शन होता है यह चटनेगा टेस्ट बिल्कुल खराब कर देंगे इसलिए इसे आप जरूर निकाल दें आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर सब्सक्राइब कर चुके हैं तो वैल आइकन भी ओन कर लें और आपको मेरे ऐसे भी पसंद आती है मेरी वीडियो को लाइक भी करें तो ये देखिए मैंने इस इम्रा मिर्च का ये वाइट पोशन निकाल दिया है और इसके बीज भी अलग हटा दिये है सभी सब्जियों को हम छोटा-छोटा कट कर लेंगे ताकि ग्राइंड करने में असानी रहे अगर आप तीखा कम खाते हैं तो आप मिर्च को कम भी कर सकते हैं और अगर आप ज़्यादा खाते हैं तो इसमें हरी मिर्च और बड़ा भी सकते हैं यहां मैंने एक नीबू लिया है जिसको कट करके इसके बीज अलग निकाल देंगे नीबू के कर बीज हम नहीं निकालेंगे तो वो चेटनी को कड़वा कर देगा इसलिए नीबू के बीज जरूर निकाल देए तो यह देखिए मैंने यहापे बीज निकाल दिये हैं अब मैं आपको बताऊंगी कि इसको क्या करना है तो सबसे पहले मैंने एक जार ले लिया है जार में मैं सभी सबजियों को एट कर दूँगी सारी सबजियों इसमें डाल देंगे खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है तो इसे आप एक बार बनाए जरूर एक बार ट्राइ जरूर करना यह बहुत ज़्यादा तीही चटनी बनती है बहुत अच्छी लगती है खाने में तो सबसे पहले मैं इसे ग्रैंड कर लूँगी उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि इसमें कौन से मसाले एट करने है इसलिए वीडियो को एट तक देखना अभी थोड़े से सीक्रेट्स बागी है तो यहां मैं डाला है यह आदा इंच का अदरक कदू कस करके जिहां अदरक को हमेशा कदू कस करके ही डाले है और यहां मीं डाल रहे हुँ दो चुटकी काला नमक यह सफिद नमक यह स्वादा नुसार डालना है और भुना हुआ जीरा, आदा चमच, एक पिंच हींग और जो हमने नीवू के बीज निकाले थे, वो नीवू इसमें निचोड कर डालना है इसमें नीवू का रस डालना होता है, ना तो इसके छिलके डालने है नीवू के और ना ही बीज अगर भाई चंग बीज गिर भी जाते हैं, तो ऐसे आप चमच से अलग करने हैं, यह बीज बिलकुल न डालें आप तो मैं एक पूरा नीवू इसमें निचोड दूँगी यह देखिए, बीज मैंने निकाल दिये हैं, इसमें बीज नहीं आने चाहिए और अब इस सब मसालों को अच्छे से हम दोबारा एक वर ग्राइंड करेंगे, पेस्ट तयार करेंगे, यह देखिए चटनी बिलकुल रेडी हो चुकी है आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंड में जरूर बताना मेरी वीडियो को लाइक करना और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना करना